सन 2003 में रिलीज़ हुई फिल्म हवा तीन हॉलीवुड हॉरर क्लासिक फिल्मों से प्रेरित थी। एक फिल्म थी Bollywood की द शाइनिंग, जो 1980 में रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म की कहानी एक सुनसान पहाड़ी के बीच एक भूतिया घर की कहानी थी। दूसरी फिल्म थी द एंटिटी, जो 1982 में रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म की कहानी एक अलौकिक इकाई द्वारा एक महिला के यौन उत्पीड़न पर आधारित थी। और तीसरी फिल्म थी पोल्टरजिस्ट, जिसका रिलीज़ होने का समयकाल था 1982 और इस फिल्म की कहानी था एक दुष्ट आत्मा द्वारा किए गए एक घर पर हमला। हवा की कहानी सुतानु गुप्ता ने लिखे थे और इस फिल्म के स्क्रीन प्ले या स्क्रिप्ट राइटर भी सुतानु गुप्ता थे। फिल्म के संगीत दिए थे दिलीप सेन, समीर सेन और फिल्म के निर्देशक थे गुड्डू धनवा। फिल्म हवा की कहानी ये थी कि संजना एक तलाकशुदा महिला थी। उनके परिवार में दो बच्चे और एक भाई विक्की है। संजना एक एंटीक शॉप चलाती है। संजोग से संजना ने अपना पुराना घर बेच देता है और पहाड़ियों के बीच एक नया घर खरीदता है और अपने बेटी और भाई विक्की के साथ वहां रहने लगती है। इसके बाद संजना की ज़िंदगी में एक के बाद एक अजीब और रहस्यमय घटना घटती है। हवा का एक झोंका कभी-कभी संजना के घर में सब कुछ अस्त व्यस्त कर देता है। संजना का पालतू कुत्ता टैम अचानक असामान्य व्यवहार करने लगता है और एक दिन टैम अचानक गायब हो जाता है। सबसे भयावह घटना तब होती है जब संजना को पता चलता है कि हर रात उसके साथ या उसके करीब कोई भूतिया साया या अनजान शख्स आता है और वो उसका यौन शोषण करता है। घबराई हुई संजना ने अपने करीबी दोस्त मधु को सब बता देता है। मधु को लगता है कि ये संजना की दिमागी समस्या है और मधु उसे एक अच्छे मनोचिकित्सक से मिलवाती है। वो डॉक्टर संजना के अतीत को देखता है, परखता है और कहता है कि ये संजना की मानसिक समस्या है। संजना हमेशा एक खराब हवा के इर्द गिर्द फंसी रहती है।
बेबस संजना को पता चलता है कि उसकी समस्या पर कोई अमल या विश्वास नहीं करेगा। संजना तब मानसिक रूप से खुद को उस अनजान खतरे का सामना करने के लिए तैयार करती है। ऐसे ही फिल्म की कहानी आगे बढ़ती है। अंत में पता चलता है कि जहां संजना ने घर खरीदा था, उसके ठीक सामने जमीन के नीचे कई युगों का एक पुराना परित्यक्त कुआं है, जहां पहाड़ी जनजाति के लोगों ने अपने ही समुदाय के अपराधियों को जिंदा दफना कर सजा देता था। ये जगह बुरी आत्माओं का चारागाह था। हवा tabu अभिनीत एकमात्र हॉरर फिल्म थी। हालांकि डॉक्टर आसिफ अली के किरदार में शहबाज खान और एक पैरानॉर्मल एक्सपर्ट के अहम रोल में मुकेश तिवारी थे, लेकिन फिल्म में उस हिसाब से कोई हीरो नहीं था। हवा निर्देशक गुड्डू धनवा द्वारा निर्देशित एक लौता हॉरर फिल्म है। गुड्डू धनवा मुख्य रूप से अपनी एक्शन फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। 2002 में विक्रम भट्ट की राज और 2003 में राम गोपाल वर्मा की भूत के सफलता के बाद Bollywood में हॉरर फिल्म के व्यवसाय का युग फिर से लौट आया था। इसी से प्रेरित होके गुड्डू धनवा शायद हवा का निर्माण किए थे। राम गोपाल वर्मा की फिल्म भूत के रिलीज होने के ठीक एक महीने बाद फिल्म हवा रिलीज हुई थी, लेकिन ये फिल्म ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था। बॉक्स ऑफिस के हिसाब से हवा एक एवरेज फिल्म थी। फिल्म में इस मायने में एक भी एडल्ट सीक्वेंस या वयस्क दृश्य नहीं है, लेकिन फिल्म की मुख्य कहानी और कुछ डायलॉग्स के लिए ये फिल्म बच्चों के साथ देखना बिल्कुल ही संभव नहीं है। एक हॉरर फिल्म के हिसाब से हवा एक अच्छी मूवी है। हवा इस फिल्म की स्क्रिप्ट काफ़ी दमदार और गतिशील है। हॉरर सीक्वेंस या डरावने दृश्य के प्रस्तुति काफ़ी बेहतर थी। स्पेशल इफेक्ट का कई काम इस फिल्म में है और वो अच्छा है। क्लाइमैक्स भी काफ़ी बेहतर और उत्तेजक है। पूरी फिल्म में कोई गाना नहीं है। बैकग्राउंड स्कोर में सनसनी हवा के एक झोंके की आवाज़ का काफ़ी शानदार तरीके से इस्तेमाल किया गया है। इस फिल्म के सिनेमाटोग्राफी या छायांकन और कैमरा वर्क उच्च गुणवत्ता वाला है। tabu ने संजना के किरदार को काफ़ी अच्छे तरह से निभाया। शहबाज खान और पैरानॉर्मल एक्सपर्ट के किरदार में मुकेश तिवारी ने भी अच्छा काम किया।
जो लोग हॉरर फिल्म पसंद करते हैं और हवा अभी भी नहीं देखे हैं तो कम से कम एक बार आप वो फिल्म ज़रूर देख सकते हैं।